विभाग के सचेव शेंशु प्रकास अन्पतादी कारिगन सभीयन्य ओफिसर्स मीडियक मित्रों मैंने आप से बात्चित करने का ये कारकरम क्यों तैय किया ये मिरी इक्षा थी थोड़ा मैं आपको जानू और थोड़ा आप मुझे जाने और मैं नहीं ये दिरने किया था कि मैं यंग ऑफिसर्स से बात्चित करना चाहता हूँ जैसा अन्शु ने बताया है मैं कर रात में एक बज़े लौटा शिलंका से कामन्विल्थ लॉपनिस्टर्स कामन्विल्थ आप जानते हैं लगबग पचास साथ डेश हैं जो पहले अंग्रेजों के अधीन थे अब एक कामन्विल्थ बना है हम लोग एक्वालिटी के अधार पर मिलते हैं और दुनिया का एक बहुत बहुत बढ़ा मुल्टिलैटरल फोरम है और लौ मिनिस्टर्स के कारकरम को बाद फिर हेट्स अब स्टेट के कारकरम होते हैं तो मैं आपको यह बताना चाहरा था कि तीन दिन में मेरे लगबग पांचे भाशन हुए और हर बार भारत के डिजिटल स्टोरी की चर्चा दुनिया के सभी देश आए थे बहुत ही उत्सासे कर रहे थे हैं जायो डिजिटल इंडिया हो यह कोट का डिजिटाजेशन हो यह डिजिटल डिलिवरी अफ सर्विसेज हो यह डेटा पर भारत की क्या सोच है तो पूरी दुनिया भारत को बहुत ही सम्मान से रेखती है और अभी जो मेरे बारे में परिचा में बताया गया तो टोड़े डिजिटल इंडिया इस बिंग ग्लोबली रेकेगनाईज एन इस सक्सेस रेजोनेटिंग जब द्धान मंत्री बहर जाते हैं तो दिजिटल गवर्नेंस की बात करते हैं तिजिटल पेमेंट की बात करते हैं आज बात बहुत बड़े transformation में आपकी जमात की बहुत बड़ी भूमिका है. What is digital India? You must understand. Digital India in simple words means to empower ordinary Indians with the power of technology. To bring a change in their life. Bridge the digital divide. And most important, bring in digital inclusion. Samavish ही भारत बनाना है. और आपको इसलिए जानना जरूरी है कि एक तरफ भारत के IT कंपनियों ने मुबाइल के माध्यम से दुनिया में बहुत बड़ा नाम किया. That is software services. Digital India is empowering, transforming. You all must understand that. तो ये जो बदलाव है जिसमें मुबाइल की बहुत बड़ी भूमी का है. और जब मुबाइल होगा तो आप आएंगे. जब कम्मुनिकेशन होगा तो आप आएंगे. This age of communication, communication is power. This age of technology, technology is power. तो भारत का जो हम एक बहुत बड़ा विशन बना रहे हैं. E-Governance, Digital Governance, Digital Payment, E-Hospitals, E-Scholarship, E-Visa, E-NAM. यह आज हम लोगे डिजिटल सेवा में कई नए मिल्क के पत्थर स्थापित के हैं. GST writes on digital, you know that very well. आईश्मान भारत writes on digital, आपको पता है. यह दुनिया के सबसे बड़ी healthcare scheme बन रही है. तो digital foundation is becoming the main pillar of India's transformation. इस बात को आप समझें. और इसको समझें नहीं, मुझे आप से सहयो क्या पेक्षा है. तो हम देश को भी ठीक कर रहे हैं, मुझे विभाग को भी ठीक करना है. तो आप मैं सक्त मंत्रियों उसका ध्यान रखियेगा. मुझे BSNL को ठीक करना है, मेरी priority है, और मैं ठीक करूँगा. और मुझे विभाग को भी ठीक करना है, आपकी सोच को बदलना है. नई चुनोतियों के साथ, इसमें आप क्या सोचते हैं, यह मैं आप से अप्रिक्शन करूँगा. आज देखे, 2015 में हम लोग ने स्टार्ट अप मुव्मिन्ट शुरू किया, और आज देश में 21,000 स्टार्ट अप हो चुके हैं. टेक्नोलजी स्टार्ट अप 8,000 हो गए. जिसमें यूनिकॉर्ण कितने हैं, 24. वाट इसमें अप इसमें आप से उमीद करूँ कि आप कुछ इसके बारे में सोचेंगे? और देखे, मैं प्रोटोकॉल वगर बहुत मानने वाला वेक्ती नहीं हूँ, जो आप चारिकता है, वो की जाएगी. But I want fresh ideas to come from all of you. यह मेडिया देख्शा है, सोचना शुरू करिये, पढ़ना शुरू करिये, और इन सब के लिए सबसे जरूरत बात है, कि आप All India Service के हैं, अच्छी बात है. लेकिन अफसर साही छोड़िये, टेक्नोलोजी शाही आगे लगाएए. यह मेरा आपनों से पहला आग रहे हैं. इसलिए मैंने कहा था कि यंग बच्चों को बोलो प्रदेंटेशन करेंगे, आज मैं देखूंगा आपके सामने, कैसा करते हैं आप? दूसरी मेरी आप से अपक्षा क्या है? और मैं सबों पर यह लागू है, वो यह है, देखिए देश बदल रहा है, मैंने बताया अब जैसे एक डीवी टी, डैट बेनिफिट ट्रांसफर, हमने 37 करोड बैंक एकाउंट खोले गरीबों के, जिनके बैंक नहीं थे, आधार से जोड़ा, मुबाइल से जोड़ा, हम लोग ने एक लाख 31 करोड रुपया बचाया है, जो बिचॉलिये और फिक्टिशिस क्लेमेंट खा जाया करते हैं, and how much we have transferred to the bank account to the poor, in welfare measures, 8,63,000 करोड तो टेक्नोलोजी के सही उप्योग से आप क्या काम कर सकते हैं, देश बैस से बदल होता है, तुभी आप से अपिक्षा होगी, कि आप सोचें, आप innovative बने, और मैं आपको पहला मेरा आप से अपिक्षा यही है, become innovative, start thinking, और share करें, और सची हो और विभाग के सारे पता अधिकारियों को मेरा निर्देश है, अगर कोई बच्चा अच्छा सोचे, तो उसके गया है, यह मेरा यह पिक्षा होगी, और मैं, अब यह मैं मंझ पर सोच रहा था, मैंने अंशु से बात किया, कि हम एक incentive पुरास्कार देंगे, अच्छे सोचने वालों को, who come with new ideas, यह मैं आपको बताना चाहता हूँ, इसलिए, my stern message, and mark my word, my stern message, I expect a qualitative change in your thinking process, अच्छा लगेगा कि आपने competition हो, आप नए विचारों को कैसे quality of service को improve करें, कैसे हम नए patent बनाएं, technology के fit में, technology एक नए अरिया है, बड़ा challenging अरिया है, artificial intelligence के बारे मैं भी चर्चा किया, अंशु ने, AI का सदुप्योग पूरा होना चाहिए देश में, क्या मैं आप लोगों से पिक्षा करूँगा कि artificial intelligence को आप study करेंगे, and how can artificial intelligence be leveraged for country's growth, सोचे इस परा, यह मर्या पिक्षा होगी, और मेरी बहुत अपिक्षा है कि, नए नए intellectual patent create किये जाएं, और अंशु इस बात के लिए मैं विशेश निर्देश दूँगा, कि विभाग patent create करने वाले products के लिए special incentive दे, यह मेरी अपिक्षा होगी, यह मेरी आप लोग से अपिक्षा है कि, आप लोग, तो कि मैं यह शुरू क्या हूँ, यही मैं आगे, IT में तो करते ही रहता हूँ, मैं law में भी बात करूँगा, मेरा कारेक्रम है, I want this exercise to become a part of various departments initiative, as to how new ideas can be promoted, new ideas can be recognized, and new ideas can be incentivized, यह मेरी आपिक्षा होगी है, दूसरी बात, मुझे क्या कहनी है, अभी भाग के challenges है, इन challenges को समझना चाहिए, विस्तार से, और मैं चाहूंगा हमारे वरिष्ट पदाधिकारी इन challenges को new recruits के साथ share करें, चाहे वो तीनों विभाग के लोग बैठे हैं, वो समझें, हमारे विभाग में क्या-क्या करते हैं, और क्या-क्या challenges हैं, उन challenges के बारे में आपकी सोच क्या है, उसको improve करने के, उन challenges के बारे में जो आपके वरी पदाधिकारी हैं, उनसे ग्यान क्राप्ट करिए, उस ग्यान के अधार पर अपना युगदान करिए, और कुछ नया निका लिए, यह मुझे आप से दूसरी बात का नहीं है, इस संदर में मुझे आपको दो-तीन example, just by way of illustration, quality of service को improve करने के लिए क्या-क्या किया जाए, सोचिया, cyber security, safe internet, safe communication के लिए क्या-क्या किया जाए, सोचिया, यह हमारा भारत निट है, इसमें last mile delivery में नया क्या-क्या करना चाहिए, सोचिया, ताकि उसका हम optimum utilization कर सकें, काफी कुछ नया हम कर रहे हैं, और हम करना चाहते हैं, यह जो मैंने आपको दो-तीन बातें बताईए, और फिर कहूंगा, इन सबों में नए-नए patent के संभावनाएं हैं, एक मेरा और बहुत बड़ी योजना में लेकर चलना हूँ, मुझे एक लाख digital village देश्ट में स्थाफित करने हैं, hundred thousand digital villages, लगबख साथ-ाच्टों हमनों ने शुरू किया है, पाइलेट कर रूप में, और मैं जहां बे जाता हूँ, इसका बहुत impact पड़ता है, मैंने अपने शहर पटना के आसपास प्रयोग के रूप में 20-25 जगह स्थाफित किया, and I was amazed to see the quality of life changing there, और जब मैं घुमता हूँ, अपने शहर्ट में तो लोग कहते हैं, हमें नली गली नहीं, हमें digital गाउँ दीचे, और ये भूक मैं पुरे देश में उहारना चाहता हूँ, कि हमें digital village चाहिए, क्या है मेरी सोच digital village के बारे में, a village becomes a digital identity of health care, of education, of empowerment, of skilling, मेरे मन में ये भी होजना है कि, मैं private corporate giants से request करूँगा, कि अपने corporate social responsibility के अंतरगत, आप लीजे 500 villages, हम उसको godfathering करेंगे, मनाएंगे, इस digital village को आप सफल करने में, आपका क्या योगदान होगा, सोचना चाहिए आपको, इसलिए मेरी अपिक्षा होगी, कि IT विभाग और communication विभाग में, अधिक coordination होना चाहिए, और मैं आपको एक और foot for thought दे रहा हूँ, law मंत्री के रूप में, access to justice के लिए, मैंने, CAC का उपयोग किया था, कि pre litigation advice किसी बहू को जो परिशानी में है, कोई बहू matrimonial violence सफर कर रही है, कोई किसान मजदूर परिशान हो रहा है, कोई बच्चा अपने child right से deprived हो रहा है, तो उसको रास्ता कैसे बिलना चाहिए, तो उन्हें वकीलों की एक panel बनाया और एक fix समय में pre litigation advice उनको मिलता है, और फिर उनको आगे का एक रास्ता दिखाई पड़ता है, तुम ऐसे चलो, यह तुम्हारे अधिकार है, यह रास्ता बनाओ, यह तुम्हारे reconciliation, mediation का scope है, आपको बताएं, हमने बिहार, UP, कश्मीर, North East को pick up किया था, अन्ठानवे हजार request आए, आट-दस मेने में, और कफी सफलता थे disposal हुआ, अब मैं इसको all India scale up करना चाहता हूँ, इसको और digitally मजबूत किया जाए, मैं आप से कानूनी सला की बात नहीं कर रहा हूँ, इसका facilitation और कैसे आगे किया जाए, सोचना चाहिए आप लोगे, तो यह कुछ हमारी सोच है आप लोगे बारे में, और यह सोचने के लिए आपको ठिंकर बनना पड़ेगा, आफसर नहीं, और यह आप से अतेक्षा है कि फिल्ड में आप जहां भी हो जाएए, लोगों की दिक्कत सुनिए, उसका रास्ता निकाल लिए, और रास्ता निकाल कर ऊपर बताईए, और मेरा अधिकारियों को इसमश निर्देश होगा, जो बच्चे अच्छी सला दें, उस सला पर काम होना चाहिए, लिकिन उस सला को देने के पहले आपका होंवर्टी होना चाहिए, तो जब यह करेंगे तो आप से मेरी बात्चित का परपस क्या था, I want a new culture to dawn in the Ministry of Communication, you must understand that. And I will appreciate if my officers who are senior here will also get the message which I am trying to convey. I want a new transformative culture to dawn in the department, of hard work, of performance, of delivery, of innovation, of thinking. चे मिरी पूरी सोच है. तो इसलिए मैंने सोचा था कि जो बड़े हम तो बड़े हैं, लेकिन जो छोटे हैं, ठोड़ा उनको पहले उत्साहित करो. जब छोटे उत्साहित हो जाएंगे, तो बड़े पलासर पड़ता है. बड़े भी अच्छा काम करते हैं कभी मुझे टाइट भी करना पड़ता है लाज मैं बच्चों के साथ नए उट्सा से शुरू करना चाहता हूँ यह मेरी सोच आप लोग काम करोगे कि नहीं मुझे साफसा बताओ करोगे? पका? जोश इस ओके? ठीक है तो यह सोच होनी चाहिए इसलिए मैंने मैं लास्ट में बोलने वारा था फिर हम मुझे लगा कि एक बार मैं मेरा विचार क्या है आपसे बात्चित के लिए अपना आइडिया आपको दे दू और मुझे सबसे अच्छा लगेगा जब मैं यंग प्रवेशनर्स और उनके इमीजेट सिंगें कि मैं कॉंपेटिशन देखूंगा तम देखो एक बात तुम लोग ध्यान रखो सुनना सीखो यूवेश गेट नियू आइडिया इसलिए तब मैंने अंच्छू से कहा तो इसको करना है और मैं करूंगा देखो मैं थोड़ा तफ मंत्री हूं धान लो तुम लोगो मेरे जिंदीगी का एक ही मकसद है परफॉर्मेंस बस जो परफॉर्म करता है मैं उसके पीछे खड़ा हो जाता हूँ और जो परफॉर्म नहीं करता है उसको मैं नमस्ते कर देता हूँ और ये तो ये मेरी सोच या हमारे पधार मंत्री की सोच तो इस से कहीं और जादा है देखो मैं तो इस देश में बहुत कुछ करने के लिए है और दुनिया आज हिंदुस्तान के ओड़ देख रही है आपको पता है न ये तो पर तमाम वर्ल्ड एकोनोमिक डाउन साइजिंग की बात करते हैं इंडिया हाज रिसीव्ट था हाइस एफ डियाई इन दे लास्ट कॉर्टर इन फर्स कॉर्टर अफ दिस यर और उसका बिगेस्ट चंक कहा आया है टेली कमुनिकेशन में और आईटी में तो दुनिया भारत को किस तरह देखती है आप समझेए और आपसे अफेक्शन है क्या है हम भारत की एकोनोमी को फाइव ट्रियन डॉदर दे जाना चाहते है और यह हो सकता है सतर साल में पच्पन साल तक भारत वन ट्रियन डॉलर था हमारे पांच साल खतम होते हो था हम टू पॉइंट सेवन डिलिन डॉलर पहुंच गए तो फिर एडिशनल फाइव ट्रियन डॉलर हम क्यों नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं और भारत की डिजिटल एकोनोमी को मुझे वन ट्रियन डॉल ने जाना है यह पेक्षा है और आप लोगो काम करना पड़ेगा और जब मैं डिजिटल एकोनोमी की बात करता हूं तो डिजिटल डिलिवरी अफ सर्विसेज है उसमें एकॉमर्स है उसमें आपके electronic manufacturing है new technology है उसमें artificial intelligence है यह सब transformative है तो जब यह काम करेंगे तो आप देखेंगे कि भारत के और देखिए मैं हमेशा कहता हूं कि भारत कैसे बदल रहा है मैं चाहता हूं कि आपके अंदर हो सोच रहे जो startup movement होता है ना इसमें एक बहुत बड़ा अख़बार अवार्ड देता है तो मैं दो बार बैंगलोर गया था अवार्ड देने के लिए और आज तक मैं नहीं भूलूँगा एक 22 से 23 साल का बिलकुल दाड़ी भी ठीक से नहीं कि जो मैंने 24 बताया जो unicorns हैं मैंने जानने की कोशिश की उसमें से लगबग एक दरजन से अधिक ऐसे हैं जो अपने product को अमेरिका और यूरोप में भेज रहे हैं आप ऐसे कमा रहे हैं तो today the world is looking towards India from skill development from innovation to startup तो जब यह सोच है तो आप लोग क्यों नहीं सोचेंगे यह जो वेक्ति नौकरी में नहीं आए वो यह कर सकते हैं तो आप तो all India service से compete करके आए हैं तो अधिक merit है आपने मेहनत किया आपने तो उसका उप्योग करिए और जो हमारी woman officer से मेरी आप से एक और अपिक्शा है वो क्या है woman related issues को आप technologically कैसे solve करेंगे यह मैं आप से affection आप देखिये इसको और देखिये मैं हमेशा देखता हूं जब मैं फील में जाता हूं घूमता हूं तो और woman activist मुझे बहुत प्रभाविक करते हैं जैसे हमारा CAC movement अपने शुना होगा वो पहले 80,000 था में ले गया उसको लगभग 3 लाक प्लास वो डिजिटल खिरकी है डिजिटल पेइमेंट लेंड रेकॉर्ड्स टिक्टिंग करना पास्पोर्ट बनाना तो जब घूमता था तो मुझे एक बात बताई गई कि स्वच भारत के कारण ट्वालेट्स बने हैं तो बच्चियों का ड्रॉप आउट रेट कम हो गया है तो कि पहले उनको ट्वालेट नहीं होते थे लेकिन जब उनके पिरिएट्स में स्टूर्ट होते थे तो फिर वो ड्रॉप आउट बढ़ जाया करता था तो हमने CAC को कहा कि तुम लोग को एक काम कर सकती हो लोग कॉस्ट सेनिट्री नेपकिन बनाओ और यह मुव्मेंट पिक अप किया और यह कूट सी थे चेंज़ ज़े स्कूल चले हम तो स्वच्छ रहे हम स्वस्थ रहे हम I would appreciate my women officers come with technological solution to the problems of India's women जिसन वोग करना है मुझे अच्छा लगेगा और अन्शु इस बात की चिंता की जाए कि women officers के लिए अलग से incentive दिया जाए अगर कुछ नया product लेकर के आती हैं तो women officers को एक अलग से incentive दिया जाए तो यह हमारी पूरी सोच है यह मैंने बता दिया और देखिए इसको मैं बहुत closely monitor करने वाला हूँ इस आज के भाशन के दिने मैं मामले की monitoring बहुत सक्तिसे करता हूँ तो मैंने अपना vision आपको बता दिया और सारे पता दिकारी इस vision के साथ चलें और नौजवानों को encourage करें और आपसे मेरी अतिक्षा होगी seniors को respect भी दें अपनी बात भी कहें अच्छी बात और कहीं आपकी कोई अच्छी बात सुनी नहीं जाए तो सीधा मेरे पास आ जाएं मैं आपको देखूँगा कि आपकी बात कितनी अच्छी है यह हमारी सोच है यह करिए चलिए बहुत शुब कामना है